Hello everyone, welcome to Engineers Adda guys, myself Rajat Singh. और आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ यूपी में जो एवीपी यानी कि आवास विकास परिषद की जो वैकेंसी आई हुई है उसके बारे में। गाइज शुरुआत से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा वीडियो, आपके सारे जितने भी छोटे मोटे डाउट्स हैं, कन्फ्यूज़न है, सारे के सारे दूर कर दूंगा इस वीडियो में। बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चंस आ रहे थे कि सर यहाँ पे एक वैकेंसी जो आई है वो सरकारी वैकेंसीज हैं, गवर्नमेंट जॉब है या फिर प्राइवेट जॉब है, किस टाइप की जॉब है, कितनी वैकेंसी है, किस तरीके से फॉर्म फिल करें, ये सब बेसिक बेसिक क्राइटेरिया आप लोग बार बार पूछते थे, इसलिए मैंने सोचा कि एक प्रॉपर एक वीडियो बना दूँ इसके लिए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सबसे पहले तो आपको बताना चाहूँगा गाइज कि यहाँ पे जो वैकेंसीज आई हैं उसमें कितनी नंबर ऑफ वैकेंसीज है उसको पहले जान लेते हैं हम लोग, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पे गाइज असिस्टेंट इंजीनियर, यहाँ पे जैसा दिखाई दे रहा है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल, सिविल के असिस्टेंट इंजीनियर के लिए यहाँ पे टोटल जो पोस्ट हैं वो यहाँ पे 16 पोस्ट हैं। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे अगर कितना पैसा अर्न करेगा एक AE जिसने बीटेक या बीई कर रखा हो किसी भी AICTE अप्रूव्ड इंजीनियरिंग कॉलेज से, यहाँ पे लिखा हुआ है पैंतीस हज़ार रुपये पर मंथ, 35,000। आपको सुन के बड़ा अजीब लग रहा होगा कि सर AE की सैलरी इतनी कम होती है क्या? डेफिनेटली यहाँ पे जब आप पूरी बात समझोगे तो आपको समझ में आएगा कि यहाँ पे ये क्या है। असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पे पैंतीस हज़ार है। देखो जिनके पास अभी इस टाइम फ़िलहाल में जॉब नहीं है, जो जॉब के लिए ट्राई कर रहे हैं, वैकेंसीज के लिए फाइट कर रहे हैं, उनके लिए ये अमाउंट भी कम नहीं है। और सही मायने में देखा जाए तो एक अपने करियर की शुरुआत करने के लिए बहुत ही बेस्ट ऑप्शन हो सकता है ये पर्टिकुलर एग्जामिनेशन। यहाँ पे देखिए, इसमें चार वैकेंसीज हैं इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए सॉरी। और यहाँ पे 16 सीटें हैं AE की सिविल वालों के लिए जो असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट है। इसके अलावा इसमें JE की पोस्ट है और JE की पोस्ट थोड़ी अच्छी है, दैट इज वाई इंपॉर्टेंट है वैकेंसी। जूनियर इंजीनियर सिविल की अगर बात करें तो यहाँ पे बाईस हज़ार रुपये आपको मिलेंगे और diploma in civil engineering from AICTE approved polytechnic institute यहाँ पे लिखा हुआ है। किसी भी पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट जो अप्रूव्ड हो उससे आपको डिप्लोमा की डिग्री चाहिए, यहाँ पे डिप्लोमा का सर्टिफिकेट चाहिए। और जूनियर इंजीनियर सिविल के लिए यहाँ पे जो वैकेंसीज हैं वो 150 हैं गाइज, 150 सिविल के लिए। उसी तरीके से यहाँ पे इलेक्ट्रिकल वालों के लिए, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए यहाँ पे टोटल है 12, ठीक है। बाकी सारा क्राइटेरिया सेम है। अब रही बात कि ये वैकेंसी किस टाइप की है, ये क्वेश्चंस तो भाई जेन्युइन है कि सर ये परमानेंट जॉब है कि नहीं है। तो गाइज आपको बहुत ही स्पष्ट बताना चाहूँगा, बहुत ही क्लियर। आपको डायरेक्ट मैं साइट पे लेके चलना चाहता हूँ, डायरेक्ट साइट पे आप लेके चलता हूँ। आपको कौन सी वेबसाइट पे जाना है इसके फॉर्म फिलिंग का। और आज ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि आज लास्ट डेट है और फॉर्म फिलिंग की प्राइस जीरो है, बिल्कुल कोई भी भर सकता है, यहाँ पे फ्री में है फॉर्म फिलिंग यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे देखिए जैसे आज़ादी का अमृत महोत्सव ये चल रहा है, इस पे एडवर्टीजमेंट, रोजगार संगम यूपी, यहाँ पे सेवा योजन dot U P dot N I C dot in website यहाँ पे आपको आई थिंक दिखाई दे रही होगी, टॉप पे लिखा हुआ है सेवा योजन डॉट।
up.nic.in, उसको खोलेंगे तो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको पूरा दिखाई देगा। रोजगार संगम, ये इस तरीके का पूरा का पूरा दिखाई देगा। इसमें चार ऑप्शन होंगे यहाँ पे। यहाँ पे जब इसको जूम करोगे ना तो जॉब सीकर्स, दूसरा लिखा हुआ आउटसोर्सिंग ऑब्लिक प्राइवेट जॉब, फिर गवर्नमेंट जॉब और रोजगार मेला। तो यहाँ पे इसमें आपको आउटसोर्सिंग वाले पे क्लिक करना है और ये आउटसोर्सिंग की ही वैकेंसी है, ये परमानेंट जॉब नहीं है। ये परमानेंट जॉब नहीं है, ऐसा नहीं कि इसमें आप ज्वाइन कर लिए तो आप सोच रहे हो कि नहीं अब मेरे तो ज़िंदगी इसमें कट जाएगी, पूरे टाइम के लिए फिक्स है। आउटसोर्सिंग क्या होता है? आउटसोर्सिंग का मतलब होता है कि कभी काम बढ़ जाता है, जैसे किसी भी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट चल रहा है उसमें काम बढ़ गया, ज़्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट है, तो वो क्या करते हैं आउटसोर्सिंग से, मतलब दूसरे किसी प्राइवेट फर्म से कांटेक्ट करते हैं और वहाँ से कुछ लोगों को हायर कर लेते हैं, या फिर आउटसोर्सिंग पे कुछ वैकेंसीज निकालते हैं, वहाँ से लोगों को हायर करके उनसे काम करवाते हैं और उनको उसके बदले में पैसा भी देते हैं। तो यहाँ पे आउटसोर्सिंग वाले पे अगर ऑप्शन पे आप क्लिक करते हो गाइज, जो कि सेकंड ऑप्शन है, तो उसके बाद कुछ इस तरीके से जॉब सर्च करके इस तरीके से खुल के आता है। यहाँ पे पूरा का पूरा पेज इस तरीके से खुल के आता है, जिसमें ऊपर आउटसोर्सिंग नौकरियां, प्राइवेट नौकरियां, सरकारी नौकरियां, रोजगार मेला इस तरीके से लिखा हुआ आपको दिखाई देगा। उसमें आपको जाना है कौन से पोर्शन पे, उसमें आपको जाना है गाइज, यहाँ पे देखिए दिखा रहा हूँ मैं आपको कौन से पॉइंट पे, छठे पॉइंट सातवें पॉइंट पे आई थिंक था, हाँ सातवें नंबर पे, सातवें नंबर पे यहाँ पे जाना है सेवेंथ पॉइंट पे। सेवेंथ पॉइंट पे जाके जहाँ पे लिखा रहेगा वेतन पैंतीस हज़ार, सेवेंथ पॉइंट पे जाइए और यहाँ पे साइड में रिक्तियों का विवरण आवेदन करें, ये दोनों ही ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। यहाँ से आप आवेदन कर सकते हो और अंतिम तिथि देख सकते हैं गाइज चार आठ दो हज़ार बाईस, आज ही लास्ट डेट है। फॉर्म की फ़ी नहीं है यहाँ पे कोई भी, तो जिनको भी भरना हो, देखो यार मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपकी परमानेंट जॉब है, गवर्नमेंट जॉब है तो आप इस एग्जामिनेशन को भरो, फॉर्म दो, लेकिन हाँ कहीं ना कहीं आप प्राइवेट जॉब कर रहे हो, आपको नीड है एक थोड़ा सा अच्छी और जॉब की, वहाँ से निकलना चाहते हो डेफिनेटली, या फिर आपके पास जॉब नहीं है तो उसके लिए डेफिनेटली इस फॉर्म को भर सकते हैं आप लोग। यहाँ पे रिक्वायरमेंट बीटेक और डिप्लोमा दोनों के लिए है, असिस्टेंट इंजीनियर की पोस्ट भी है, जूनियर इंजीनियर की पोस्ट भी है, सिविल इंजीनियर तो एटलीस्ट भर ही दें क्योंकि जेई सिविल की वैकेंसीज यहाँ पे अच्छी खासी हैं। ठीक है, यहाँ पे आपसे कोई भी फॉर्म फी नहीं ली जा रही है और लास्ट डेट भी आज ही है, इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ। बहुत ही सिंपल आवेदन करें, जहाँ पे लिखा हुआ है उस पर क्लिक करोगे तो इसकी साइट खुलेगी और उसमें पर्टिकुलर अपना डिटेल्स वगैरह फिल करके यहाँ से आप अपना आवेदन कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन वगैरह करके। ठीक है, तो इस तरीके का पूरा का पूरा इंटरफेस है गाइज। तो ये रहा सारा का सारा डिटेल आपको इस पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के बारे में। यहाँ पे जितने भी सिविल और इलेक्ट्रिकल वाले स्टूडेंट हैं वो डेफिनेटली अप्लाई कर सकते हैं। Thank you so much guys, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.